नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। आज की इस क्लास में हम जानेंगे कि मनोविज्ञान क्या है, क्या है इसका अर्थ, क्या है इसकी परिभाषाएँ, इसके क्षेत्र क्या हैं और इसकी प्रकृति क्या है। दोस्तों ये क्लास अगर आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या किसी राज्य की शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाली है। आज की क्लास में फिर मैं रिमाइंड करा दूं आपको कि हम पढ़ेंगे क्या। आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कि मनोविज्ञान होता क्या है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, किस सब्जेक्ट से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है, और सबसे पहले मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग किया किसने, इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या हैं, इसके क्षेत्र क्या हैं, इसकी प्रकृति क्या है, इसकी सीमाएं क्या हैं, और ये अभी अपनी किस अवस्था में मनोविज्ञान है। जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था होती है, ऐसे ये मनोविज्ञान अपनी किस अवस्था में है, आज ये तमाम बातें हम इस क्लास में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मनोविज्ञान की। दोस्तों मनोविज्ञान यानी कि Psychology, मैं बहुत ही विस्तार से आपको धीरे-धीरे सारी बातें समझाऊंगा। अगर आप एकदम न्यू हैं इस चैनल पर और आपको मनोविज्ञान के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो ये क्लास मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके लिए। मनोविज्ञान, दोस्तों मनोविज्ञान पहले नहीं हुआ करता था। पहले एक सब्जेक्ट हुआ करता था दर्शन शास्त्र। सब्जेक्ट का नाम क्या था? दर्शन शास्त्र। और दर्शन शास्त्र को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? दर्शन शास्त्र को हम फिलॉसफी कहते हैं। फिलॉसफी यानी कि दर्शन शास्त्र। और मनोविज्ञान क्या होता है? मनोविज्ञान को इंग्लिश में हम बोलते हैं Psychology. Psychology मनोविज्ञान है और दर्शन शास्त्र फिलॉसफी है। मनोविज्ञान का कोई नामो नि-, निशान कहीं भी नहीं था। पहले दर्शन शास्त्र प्रचलित था और दर्शन शास्त्र यूनान यानी कि ग्रीक देश में बहुत प्रचलित था। यहाँ पर बहुत सारे यूनानी दार्शनिक हुए थे, जिसमें आपने सुकरात जी का नाम सुना होगा। सुकरात के जो शिष्य थे वो थे प्लूटो, और प्लूटो के जो शिष्य थे वो थे अरस्तु। प्लूटो के शिष्य, शिष्य कौन थे? अरस्तु। और अरस्तु के शिष्य थे सिकंदर महान, जिनको कहा जाता है सिकंदर महान, यूनान के ये राजा थे। तो इस तरह से सुकरात, प्लूटो और अरस्तु, सिकंदर, यही वो लोग थे जिन्होंने जो है दर्शन शास्त्र से खोज निकाला किसको? मनोविज्ञान को। यानी कि शुरू-, शुरुआत करने वाले ये जो लोग थे उनमें से ये यूनानी दार्शनिक थे। लेकिन आपको पता है कि आधुनिक, वैसे तो मनोविज्ञान, दो प्रश्न यहाँ पर बनते हैं कि मनोविज्ञान का जनक कौन है। अगर हम एक प्रश्न तो ये देखें कि मनोविज्ञान का जनक। एक प्रश्न तो ये बनता है कि मनोविज्ञान का जनक कौन है, और एक प्रश्न ये बनता है कि आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कौन है। आधुनिक मनोविज्ञान का जनक, ये दो अलग-अलग प्रश्न हैं और इनके उत्तर भी अलग-अलग हैं। मनोविज्ञान का जनक तो दोस्तों माना जाता है किसको? अरस्तु को। मनोविज्ञान का जनक अरस्तु को माना जाता है, और जो प्लूटो के शिष्य थे और प्लूटो सुकरात के शिष्य थे। लेकिन आधुनिक मनोविज्ञान का जनक जो है वो विलियम जेम्स को माना जाता है। किसको माना जाता है? विलियम जेम्स को। और विलियम जेम्स अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे, अमेरिका के थे। इन्होंने, इन्हें क्यों कहा जाता है भाई आधुनिक मनोविज्ञान का जनक क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने ही दर्शन शास्त्र से अलग करने का काम किया था मनोविज्ञान को। मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग करने का काम किस मनोवैज्ञानिक ने किया था, अगर ये पूछा जाए तो ये विलियम जेम्स ही थे, अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे। और इन्होंने मनोविज्ञान के संबंध में एक मत दिया था अपना, चेतना का विज्ञान। चेतना का विज्ञान जो है मनोविज्ञान को मानने वाले ये कौन थे? विलियम जेम्स थे। और चेतना का विज्ञान मानने वाले इनके कुछ साथी और भी थे, जैसे विलियम जेम्स, इसके अलावा था, अलावा था विलियम सली और विलियम वुंट। इन सबने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना था। लेकिन अरस्तु ने चेतना का विज्ञान नहीं माना था। अरस्तु ने क्या माना था? अरस्तु ने इसे आत्मा का विज्ञान माना था। खैर, ये बातें तो मैं आपको आगे बताऊंगा जब अपन मनोविज्ञान के अलग-अलग स्टेप पढ़ेंगे कि पहला मत क्या था, दूसरा मत क्या था, तीसरा मत क्या था। जब अपन मत पढ़ेंगे तब अपन वहाँ पर ये जानेंगे कि किसने मनोविज्ञान को क्या माना था। फिलहाल मनोविज्ञान का जनक अरस्तु हैं और आधुनिक मनोविज्ञान का जनक जो है विलियम जेम्स को माना जाता है, जो कि अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे। और इन्होंने चेतना का विज्ञान कहा था मनोविज्ञान को, और इनके साथ थे विलियम सली और विलियम वुंट। विलियम वुंट से तो आप बहुत अच्छी तरह परिचित हैं। 1879 में जर्मनी के लिप्जिंग शहर में लिप्जिंग यूनिवर्सिटी में जो मनोविज्ञान की पहली मनो प्रयोगशाला स्थापित करने वाले व्यक्ति थे वो विलियम वुंट ही थे। इसलिए अगर ये प्रश्न पूछा जाए कि प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक ये किसे कहा जाता है दोस्तों? तो ये वुंट थे। और क्यों कहा जाता है मैंने आपको बता दिया, क्योंकि इन्होंने 1879 में विश्व की पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला जर्मनी के लिपजिंग शहर की लिपजिंग यूनिवर्सिटी में स्थापित की थी और आजकल उस यूनिवर्सिटी का नाम कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी है। और यहाँ पर ही इन्होंने विश्व की पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की थी, इसलिए इन्हें प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। यहाँ पर एक प्रश्न और पैदा होता है कि मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? इस शब्द का प्रयोग, शब्द का प्रयोग, शब्द लिखा है मैंने खाली, मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग, इसको ऐसे मान लें, मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम, सर्वप्रथम किसने किया था दोस्तों? तो ये थे रुडोल्फ गोएकल। कौन थे? रुडोल्फ गोएकल। इन्होंने सबसे पहले मनोविज्ञान का शब्द का प्रयोग किया था लगभग 1590 ईस्वी में। इन्होंने मनोविज्ञान शब्द यानी कि Psychology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। अब बात आती है कि ये मनोविज्ञान जो वर्ड है ये बना कैसे, किन शब्दों से बना, मनोविज्ञान क्या है, ये मनोविज्ञान ही क्यों बना, इसको इस दर्शन शास्त्र से जो अलग हुआ ये मनोविज्ञान, इसको मनोविज्ञान ही क्यों कहा गया, और मनोविज्ञान कहा गया तो क्यों कहा गया, इसके पीछे भी कुछ ना कुछ कहानी है, किन शब्दों से मिलकर बना है ये। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको बताया कि ये पहले मनोविज्ञान नहीं था, दर्शन शास्त्र था, जिसको हम फिलोसफी कहते थे, और फिलोसफी से मनोविज्ञान को अलग करने का काम किसने किया था? विलियम जेम्स ने कहा किया था, इसीलिए इनको आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। तो इतनी बात आपको समझ में आएगी। मनोविज्ञान ये दर्शन शास्त्र के अर्थ के अंतर्गत एक ब्रांच होती थी इसकी, दर्शन शास्त्र की एक अलग से विषय होता था, एक ये मान लो टॉपिक होता था, उस टॉपिक में मन, आत्मा, इस तरह की बातें होने लगी थी, इसलिए यहीं से आइडिया आया कि यार ये मन या आत्मा भी कुछ चीज़ होती है और इसको धीरे-धीरे वहाँ से अलग करने की इसकी जो नींव है वहीं से रखी गई है। तो चलिए बात करते हैं कि ये मनोविज्ञान शब्द ही क्यों बना, इसके पीछे की क्या कहानी है, मनोविज्ञान शब्द बना कैसे। तो दोस्तों अगर हम बात करें मनोविज्ञान के विभिन्न मत की, यहाँ ये कहानी समझने के लिए आपको मनोविज्ञान के विभिन्न मतों को जानना पड़ेगा। मनोविज्ञान, मनोविज्ञान के विभिन्न मत, अलग-अलग संबंध, अलग-अलग समय में जो मनोविज्ञान के मत आए उनकी बात करते हैं अपन। तो मनोविज्ञान के मत जो थे ना वो चार थे। पहला मत तो ये था कि मनोविज्ञान है क्या, आत्मा का, आत्मा का विज्ञान। सबसे पहला मत था कि मनोविज्ञान क्या है? आत्मा का विज्ञान है। और ये मानता कौन था? अरस्तु। ये किसने कहा था? अरस्तु ने कहा था कि मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है। इसके अलावा इनके साथ देकार्ते, प्लूटो, ये सब, इन सबने कहा था कि मनोविज्ञान जो है वो आत्मा का विज्ञान है। लेकिन इसके बाद दूसरा मत आया था कि मनोविज्ञान जो है वो मन एवं मस्तिष्क का विज्ञान है। मनोविज्ञान मन एवं मस्तिष्क का विज्ञान है। ये मनोविज्ञान का दूसरा मत था। और इसको कौन मानता था? इसको इटली के मनोवैज्ञानिक थे पोम्पोनोजी। पोम्पोनोजी ने कहा था कि मनोविज्ञान जो है वो मन और मस्तिष्क का विज्ञान है। इसके बाद तीसरा मत आया था, अभी मैंने आपको बताया था कि चेतना का विज्ञान। फिर मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना जाने लगा, चेतना का विज्ञान। और ये मत किसका था? ये मत था विलियम जेम्स का। विलियम जेम्स, जिसको आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है, विलियम वुंट और जेम्स सली, इन लोगों ने चेतना का विज्ञान कहा था। और चौथा मत जो था वो जो आज मनोविज्ञान को माना जाता है वो है व्यवहार का विज्ञान। व्यवहार का विज्ञान चौथा मत है मनोविज्ञान के संबंध में, और जे बी वॉटसन इसके समर्थक हैं, जे बी वॉटसन। इन सारे मतों के बारे में अपन विस्तृत जानकारी लेंगे, लेकिन उससे पहले कि ये जो मनोविज्ञान वर्ड है, ये जो शब्द है मनोविज्ञान, ये बना कैसे, सबसे पहले इसकी तह में जाते हैं अपन, फिर अपन इन चारों मतों को देखेंगे कि क्या है। दोस्तों मनोविज्ञान जो है वो हिंदी भाषा का शब्द है, लेकिन इंग्लिश भाषा का शब्द क्या है? इंग्लिश भाषा का शब्द है Psychology. और ये Psychology शब्द का अगर हम संधि विच्छेद करेंगे ना, तो इसका दो टुकड़े निकलते हैं। एक तो होता है साइकी और एक टुकड़ा निकलता है लोगोस। साइकी और लोगोस ये दोनों लेटिन भाषा के शब्द हैं या यूनानी भाषा के शब्द हैं, क्योंकि अरस्तु, सुकरात, प्लेटो ये इन्हीं की देन था। तो ये यूनान के थे और यूनानी भाषा के शब्दों से ही मिलकर Psychology बना था। और साइकी और लोगोस यूनानी भाषा के शब्द थे, तो इनका अर्थ क्या था? साइकी जिसको इंग्लिश में कहते थे सोल, और लोगोस जिसको इंग्लिश में कहते थे स्टडी। और या फिर हिंदी में अगर हम बात करें तो ये क्या था? आत्मा, और ये क्या था? अध्ययन। तो इन दोनों को मिलाया जाए तो क्या बने? Study of soul, study of सोल, यानी कि आत्मा का अध्ययन। यहीं से इनको आइडिया आया था कि मनोविज्ञान जो है वो आत्मा का अध्ययन है, आत्मा का विज्ञान है, स्टडी ऑफ सोल। तो आप समझ गए ना कि मनोविज्ञान शब्द बना कैसे। इसका अंग्रेजी रूपांतरण तो है Psychology, और ये दो लैटिन भाषा के शब्दों से बना है, साइकी और लोगोस। साइकी का अर्थ होता है सोल यानी कि आत्मा, और लोगोस का अर्थ होता है स्टडी यानी कि अध्ययन। इन दोनों को मिलाया जाए तो स्टडी ऑफ सोल होता है, आत्मा का अध्ययन होता है। यहीं से आइडिया आया कि इसका नाम मनोविज्ञान रखा जाए, क्योंकि आत्मा का अध्ययन करता है तो इसलिए इसको आत्मा का विज्ञान कहा जाए। लेकिन कहानी यहाँ दोस्तों ख़त्म नहीं हुई। आत्मा का विज्ञान जब इनको कहा, किसने कहा? अरस्तु ने कहा, देकार्ते ने कहा, प्लूटो ने कहा। इन्होंने एक नए विषय की खोज कर ली थी और ये कह रहे थे कि आत्मा के अध्ययन को जो है, आत्मा का जो विज्ञान होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको मनोविज्ञान बोलते हैं। लेकिन दोस्तों ये बात सोलहवीं शताब्दी की है और जैसे ही इन्होंने कहा कि आत्मा के विज्ञान को मनोविज्ञान कहते हैं तो यहाँ पर एक प्रश्न चिन्ह लग गया। और प्रश्न चिन्ह क्या था कि लोगों ने इनसे पूछना शुरू कर दिया कि ये आत्मा का रंग रूप आकार है क्या, कैसा दिख, कैसी दिखती है आत्मा, क्या आप हमें बता सकते हैं कि आत्मा का रंग रूप आकार कैसा है? तो दोस्तों ये अरस्तु, देकार्ते, प्लूटो इस प्रश्न के उत्तर का, इस प्रश्न के उत्तर को नहीं दे पाए, जिसलिए लोगों ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान मानने से इनकार कर दिया। क्योंकि इन्होंने कहा कि मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, लेकिन आत्मा के रंग रूप आकार स्वरूप को ये जानते नहीं थे और लोगों के इस प्रश्न के उत्तर को नहीं दे पाई कि आत्मा दिखती कैसे है, आत्मा का रंग क्या है, आत्मा का स्वरूप क्या है। इसलिए लोगों ने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान मानने से मना कर दिया। फिर दूसरा मत आता है मनोविज्ञान के संबंध में कि मनोविज्ञान जो है मन और मस्तिष्क का विज्ञान है। ये पोम्पोनो जी ने कहा था। पोम्पोनो जी इटली के थे। ये कहते कि मनोविज्ञान जो है एक सब्जेक्ट है और ये यहाँ पर इसमें मन और मस्तिष्क का अध्ययन किया जाता है। अब यहाँ पर मन और मस्तिष्क का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, लेकिन मन और मन तो स्थिर है ही नहीं, और जो चीज़ स्थिर नहीं है तो उसका अध्ययन कैसे किया जा सकता है। यहाँ पर इनके इस मत को भी खारिज कर दिया गया। और इस कथन के संबंध में, इस मत को खारिज करने में भारतीय मनोवैज्ञानिक का एक कथन, भारतीय मनोवैज्ञानिक जो थे बी एन झा, उन्होंने कहा था कि मन और मस्तिष्क के स्वरूप के अनिश्चित रह जाने के कारण मनोविज्ञान के संबंध में ये मत प्रगति नहीं कर सका। दोस्तों कथन याद करना पड़ेगा, मैं लिख नहीं रहा यहाँ पर, आपको याद रखना पड़ेगा कि ये कथन किसका है। कथन पूछा जाता है तो कि मन और मस्तिष्क के स्वरूप के अनिश्चित रह जाने के कारण मनोविज्ञान के संबंध में ये मत प्रगति नहीं कर सका। ये कथन किसका है? बी एन झा का। और किसके संबंध में कहा था? जब पोम्पोनो जी ने कहा था कि मन और मस्तिष्क विज्ञान ही मनोविज्ञान है, तब इनका ये कथन प्रचलित है। इस कथन को याद करना है।
इसका मतलब ये हुआ कि जो चीज़ मन और मस्तिष्क की ये बात कर रहा है, मन और मस्तिष्क तो स्थिर नहीं है और स्थिर नहीं है तो उसका अध्ययन नहीं किया जा सकता। इसलिए मनोविज्ञान के संबंध में सबसे पहले तो इस मत को खारिज किया गया था, फिर इस मत को, इस मत को भी खारिज कर दिया गया। फिर आता है चेतना का विज्ञान। चेतना का विज्ञान मानने वाले कौन थे? विलियम जेम्स, विलियम वुंट और विलियम सली। विलियम जेम्स जिसको आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है, विलियम वुंट जिन्होंने, जिन्हें प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है, जिन्होंने 1879 में, कब? 1879 में जर्मनी के लिप्जिंग शहर में लिप्जिंग यूनिवर्सिटी में मनोविज्ञान की पहली मनो प्रयोगशाला स्थापित की थी, इसलिए इन्हें प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। लेकिन आजकल उस लिप्जिंग यूनिवर्सिटी का नाम लिप्जिंग यूनिवर्सिटी नहीं है, आजकल उसका नाम कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी है या रखा गया है। तो विलियम जेम्स, विलियम वुंट और विलियम सली ने, जेम्स सली ने जो ये चेतना का विज्ञान कहा गया था, कहा था मनोविज्ञान को, इसमें क्या फॉल्ट आया? तो यहाँ पर आ जाते हैं फ्राइड। पूरा नाम था सिगमंड फ्राइड, ऑस्ट्रिया के मनोवैज्ञानिक थे, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया था इन्होंने। इन्होंने इस मत को खारिज करने में अपना पूर्ण योगदान दिया। ये कहते हैं भाई मन तो हमारा जो है एक बटे दस भाग ही होता है, चेतना चेतना तो हमारे संपूर्ण व्यवहार का एक बटे दस भाग होती है, बाकी नौ बटे दस भाग कहाँ है जिसका तो तुमने उल्लेख ही नहीं किया। और तो, तो तुम तो बोलते हो कि सिर्फ ये चेतना का विज्ञान मानने वाले कहते हैं सिर्फ जो है मनुष्य का अध्ययन किया जा सकता है, तो फिर पशुओं का अध्ययन, पशु पक्षियों को में भी कोई व्यवहार होता होगा, उनका भी तो अध्ययन होना चाहिए, उनको आपने अपनी परिभाषा में शामिल नहीं किया है, इसलिए आपका मत जो है वो खारिज कर दिया जाता है। तो चेतना का विज्ञान को खारिज करने, इस संबंध, इस मत को खारिज कराने में सिगमंड फ्राइड का रोल जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है। फिर इन्होंने अपने हिसाब से बताया था कि तीन मन होते हैं, चेतन, अर्धचेतन और अचेतन मन। आगे हम मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत को पढ़ेंगे तब विस्तार से जानेंगे कि चेतन, अर्धचेतन, अचेतन क्या है, इड, ईगो, सुपर ईगो क्या है। तो फिलहाल आप इतना याद रखें कि चेतना का विज्ञान मत को खारिज करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी सिगमंड फ्राइड ने, जो कि ऑस्ट्रिया के एक मनोवैज्ञानिक थे। अब आता है चौथा मत, व्यवहार का विज्ञान, और आजकल मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान ही कहा जाता है, जे बी वॉटसन। लेकिन व्यवहार शब्द जो है ना, इसका प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? इसका प्रयोग सबसे पहले किया था मैकडूगल ने। एक मनोविज्ञान की पुस्तक लिखी थी उन्होंने, सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय। उसमें इन्होंने सबसे पहले बिहेवियर वर्ड का यूज़ किया था। बिहेवियर यानी कि हिंदी में बोलते हैं व्यवहार। व्यवहार शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था ये पूछा जाए तो वो विलियम मैकडूगल हैं। और वैसे व्यवहारवादी विचारधारा का जनक किसे कहा जाता है तो वो जे बी वाटसन है, क्योंकि जे बी वाटसन ने इनके इस काम को आगे बढ़ाया था, इसलिए व्यवहारवादी विचारधारा का जनक जो है वो जे बी वाटसन को माना जाता है। और व्यवहार का विज्ञान के समर्थक भी जे बी वाटसन हैं। और अब ये प्रश्न पूछा जाए क्या वर्तमान में मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है? नो।
क्या वर्तमान में मनोविज्ञान मन और मस्तिष्क का विज्ञान है? बिल्कुल नहीं। क्या मनोविज्ञान वर्तमान में चेतना का विज्ञान है? जी नहीं। वर्तमान में मनोविज्ञान क्या है? व्यवहार का विज्ञान है। तो वर्तमान में मनोविज्ञान को क्या माना जाता है? व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। ये जब चारों मत खारिज हुए तो इसमें एक वुडवर्थ का कथन आपको याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। वुडवर्थ का कथन, वुडवर्थ का कथन क्या है? कथन इन्होंने कहा कि मनोविज्ञान ने, मैं यहाँ पर कथन लिखूंगा कि मनोविज्ञान ने, मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा खोई, फिर अपना मन मस्तिष्क खोया, मन मस्तिष्क खोया, फिर चेतना खोई, फिर चेतना खोई, और आज भी अपने इस व्यवहार को, अपने इस व्यवहार को वह अपनाए हुए है, अपनाए हुए है। ये कथन किसका है? ये वुडवर्थ का। अब वुडवर्थ ने ये कहा कि मनोविज्ञान ने सबसे पहले अपनी आत्मा खोई, मतलब सबसे पहले आत्मा का विज्ञान मत को खारिज किया गया था। फिर मनोविज्ञान ने अपना मन और मस्तिष्क खोया, तो यहाँ फिर इस मत को खारिज किया गया था। फिर चेतना खोई, इस मत को खारिज किया गया था। और वर्तमान में इसको क्या कहा जाता है? व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। तो अपने इस व्यवहार को वह आज भी अपनाए हुए है। तो इस तरह से ये वुडवर्थ का कथन भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो आज की इस क्लास में मैंने आपको बताया है कि मनोविज्ञान है क्या, मनोविज्ञान किन शब्दों से बना है, मनोविज्ञान के संबंध में कौन-कौन से मत हैं, मनोविज्ञान की शुरुआत कैसे हुई। अगले वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों मनोविज्ञान की कुछ परिभाषाओं की, मनोविज्ञान की मोस्ट इम्पोर्टेंट परिभाषाएं कौन-कौन सी हैं उनकी बात करेंगे, मनोविज्ञान के क्षेत्र क्या हैं, मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है, मनोविज्ञान अपनी किस अवस्था में है, ये सारी तमाम बातें जो हैं हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, समझेंगे। आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर ज़रूर कीजिए, पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। नमस्कार।